नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं लेकर आ गया हूं खेल जगत से जुड़े हुए इंपॉर्टेंट सवाल जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम से पूछे गए। 400 सवाल कवर होने वाले हैं। ये पार्ट फर्स्ट है जिसमें अपन 150 सवाल कवर करेंगे और इस वीडियो में स्पेशल जो रेलवे के एग्जाम्स हुए हैं 2018-19 में, उसमें पूछे गए जो Sport trophy है, खिलाड़ी किस खेल से संबंधित हैं और इम्पोर्टेंट विविध सवाल कवर होने वाले हैं। ये सभी एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करने वाला हूं, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहना। और जो अन्य पार्ट और आएंगे उसमें अपन एसएससी हैं, बाकी अन्य रेलवे एग्जाम्स के जो अभी एग्जाम्स हुए हैं 2020 हैं, वो सभी सवाल अपन कवर कर लेंगे खेल जगत से जुड़े हुए। तो टोटल 400 सवाल रहने वाले हैं। इसकी pdf फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या फिर आप डायरेक्टली टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए at the rate top T G K, वहाँ से ज्वाइन हो सकते हो। और जो भी अन्य रेलवे और एसएससी के एग्जाम्स की pdf फाइल है प्रीवियस ईयर की, वो यदि आप डाउनलोड करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक और व्हाट्सएप नंबर है, वहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो चलिए आपके सामने जो पहला सवाल आ रहा है, और मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक प्लेलिस्ट की लिंक भी दे रखी है जो कि अभी एग्जाम्स में सवाल पूछे जा रहे हैं, जो आज का ट्रेंड है उसके जीके के सवाल कवर कर रहा हूँ, वो भी आप देख सकते हो। तो आपके सामने जो पहला सवाल है, किस खेल में स्केट्स का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर हो जाएगा आपकी नाम से स्पष्ट है, फिगर स्केटिंग में स्केट्स का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए, फिगर स्केटिंग एक ऐसा खेल है जिसमें व्यक्ति, युगल या फिर समूह है वो बर्फ पर फिगर स्केट्स का प्रयोग करता है बर्फ पर। और फिगर स्केट्स है जिसमें जो शू होता है जूते के नीचे ही यहाँ पर स्केटिंग है वो स्केट्स फिट कर दिया जाता है और वहाँ पर वो प्रदर्शन करते हैं। और जो फिगर स्केटिंग है ये ओलंपिक खेलों में शामिल होने वाला पहला शीतकालीन जो विंटर ओलंपिक था, और जब ये 1908 में लंदन में ओलंपिक में खेला गया था, प्रथम बार इसको शामिल किया गया था। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर टू, निम्न में से कौन सा खेल टेबल की मदद से खेला जाता है? तो यहाँ पर हो जाएगा टेबल टेनिस है, ये टेबल की मदद से खेला जाता है। टेबल टेनिस को दोस्तों पिंग पोंग भी कहा जाता है और टेबल टेनिस है ये चाइना का राष्ट्रीय खेल है, वहाँ पर इसको पिंग पोंग कहा जाता है। और टेबल टेनिस है, इसका आयोजन है ये दोस्तों विश्वव्यापी जो संगठन है वो है international table tennis federation I double T F द्वारा शासित है, जो कि 1926 में स्थापित हुआ था। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा क्रिकेट से संबंधित टर्म है? तो वाइड बॉल आपको पता होना चाहिए, क्रिकेट का टर्म्स है। बाकी यहाँ पर जो ऑप्शन दे रखे हैं पेनल्टी किक, शटल कॉक और कॉर्नर किक है, तो पेनल्टी किक हो जाएगी, ये फुटबॉल का टर्म्स है। शटल कॉक है ये आपके जो चिड़िया आप कहते हो, जो बर्ड है जिसमें रैकेट के माध्यम से जिसको फेंका जाता है, तो ये आपकी हो जाएगी शटल कॉक, जो कि आप बैडमिंटन में स्पेशल इसका यूज होता है। और कॉर्नर किक है ये आपके फुटबॉल का है, कॉर्नर किक फुटबॉल की टर्म है। और शटल कॉक हो जाएगा बैडमिंटन है, पेनल्टी किक फुटबॉल की है। आपको क्रिकेट का पूछा था तो ये वाइड बॉल हो जाएगी। अगला सवाल देखिए, 1912 में पहली बार ओलंपिक खेलों में तैराकी में भाग लिया, तो महिलाओं ने लिया था। 1912 में महिलाओं ने प्रथम बार ओलंपिक खेलों में तैराकी में भाग लिया था महिलाओं ने।
अब देखिए मैं ओलंपिक की बात करूं तो ये जो मॉडर्न ओलंपिक है प्रथम बार कहां पर आयोजित किए गए थे? तो एथेंस में किए गए थे, ग्रीस में अट्ठारह सौ छियानवे में इसकी शुरुआत की गई थी। और महिलाओं की बात करूं तो प्रथम बार 1900 में पेरिस का जो ओलंपिक हुआ था उसमें महिला एथलीट्स को शामिल किया गया था। अगला सवाल देखिए question number five, changing the direction शब्द है ये किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो चेंजिंग द डायरेक्शन है, डायरेक्शन चेंज करना है, ये खो खो में यदि आप खिलाड़ी को पकड़ रहे हो, पीछे दौड़ रहे हो और डायरेक्शन यदि आप चेंज कर देते हो उस केस में वो आपके फाउल हो जाएगा, आउट नहीं कर पाओगे आप। तो चेंजिंग द डायरेक्शन चेंज करना है, ये खो खो का टर्म्स हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट है। अगला सवाल यहाँ पर रणजी ट्रॉफी निम्न में से किस खेल से संबंधित है? आप सभी को पता होना चाहिए रणजी ट्रॉफी है क्रिकेट की ट्रॉफी है। और यहाँ पर एक सवाल पूछा जाता है सबसे ज़्यादा बार रणजी ट्रॉफी किसने जीती है? तो मोस्ट सक्सेसफुल है वो मुंबई है जो कि इकतालीस टाइटल्स अपने नाम कर चुकी हैं। अगला सवाल यहाँ पर हॉकी के खेल की शुरुआत भारत में किन्होंने की थी? तो ब्रिटिश लोगों ने हॉकी के खेल की शुरुआत की थी भारत में, ब्रिटिश लोगों ने। नेक्स्ट सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर आठ, एक फुटबॉल टीम में किसे अपनी टीम के दूसरे खिलाड़ियों से अलग रंग के कपड़े पहनने पड़ते हैं? तो फुटबॉल टीम में किसे अपनी टीम के दूसरे खिलाड़ियों से अलग रंग के कपड़े पहनने होते हैं? तो गोलकीपर है वो अन्य जो अपने टीम के खिलाड़ी हैं उनसे अलग कपड़े पहनते हैं। मैं फुटबॉल की बात करूं तो जो एक टीम है उसमें कितने खिलाड़ी होते हैं? तो फुटबॉल में होते हैं जिस प्रकार क्रिकेट में ग्यारह, हॉकी में ग्यारह और फुटबॉल में भी ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आठ तो नौ है कि क्रिकेट पिच में दो मध्य स्टंप के बीच की दूरी होती है। तो क्रिकेट पिच में स्टंपों के मध्य की जो दूरी होती है वो होती है आपके 22 यार्ड्स। कितनी होती है? 22 यार्ड्स होती है। ऑप्शन ए इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर दस, आपस में जुड़े हुए छल्लों को ओलंपिक प्रतीक के रूप में दर्शाया जाता है। तो ओलंपिक जो सिंबल है वहां पर आप देखते हैं पांच रिंग होती हैं, आपस में इस प्रकार कनेक्ट रहती हैं, इंटरलॉकिंग रिंग्स होती हैं। और ये कितनी होती है? तो पांच आपको पूछा गया है। तो पांच आपस में जुड़े हुए छल्लों को ओलंपिक प्रतीक के रूप में दर्शाया जाता है। बहुत बार सवाल पूछा जाता है कौन सा कलर नहीं है इन रिंग का, तो पांच कलर देखिए, ब्लू है, येलो है, ब्लैक है, ग्रीन है, रेड है और इसे ओलंपिक रिंग कहा जाता है। तो ये पांच रिंग है किसको रिप्रेजेंट करती है ये भी सवाल पूछा हुआ है। तो पांच जो रिंग है ये पांच महाद्वीप को, कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करती है। पांच कौन से महाद्वीप है ये भी आपको याद में रखना है, यूरोप, एशिया, अफ्रीका, अमेरिकन्स और यहाँ पर है ओशियाना, ये पांच महाद्वीप हैं। अगला सवाल देखिए, कपिल देव की कप्तानी में भारत भारतीय क्रिकेट टीम ने किस वर्ष क्रिकेट विश्व कप जीता था? तो कपिल देव की कप्तानी में भारत ने उन्नीस का वर्ल्ड कप जीता था। और मैं यहाँ पर क्रिकेट वर्ल्ड कप की बात करूँ तो ये फैक्ट भी इंपॉर्टेंट है कि प्रथम क्रिकेट जो ओडीआई वर्ल्ड कप है वो कब हुआ था, तो 1975 में आपको याद में रखना है, जिसमें विजेता रही थी वेस्ट इंडीज रही थी। सेकेंड वर्ल्ड कप है ये, देखिए वर्ल्ड कप चार वर्ष के अंतराल में होता है, तो सेकेंड जो वर्ल्ड कप है उन्नीस सौ उन्यासी को हुआ था, जिसमें विदेश जो विजेता है वो फिर वेस्ट इंडीज रही थी। थर्ड वर्ल्ड कप है ये उन्नीस सौ तिरासी को हुआ था, इसमें विजेता इंडिया रही थी और रनर अप रही थी वेस्ट इंडीज। ये तीनों ही वर्ल्ड कप इंग्लैंड में आयोजित किए गए थे। अब आपके दिमाग में सवाल आना चाहिए, भारत में अब तक कितनी बार वर्ल्ड कप आयोजित हो चुके हैं? तो तीन बार भारत यहाँ पे संयुक्त रूप से मेज़बानी कर चुका है, मतलब उन्नीस सौ सतासी का वर्ल्ड कप है जिसमें भारत और पाकिस्तान ने मेज़बानी की थी। 2011 का वर्ल्ड कप जो भारत जीता था उन्नीस सौ तिरासी का जीता, फिर 2011 का जीता है और ये हुआ था भारत, श्रीलंका और बांग्लादेश में। और फिर यहाँ पे तीसरा उन्नीस सौ छियानवे में जो पाकिस्तान, भारत और श्रीलंका ने संयुक्त रूप से मेज़बानी की थी, तो तीन वर्ल्ड कप की मेज़बानी कर चुका है। और नेक्स्ट जो 2023 का वर्ल्ड कप है वो भी इंडिया में आयोजित होने वाला है। 2019 में जो हुआ था वो इंग्लैंड और वेल्स में हुआ था, जिसमें इंग्लैंड टीम है वो विजेता रही थी। अगला सवाल यहाँ पर हैंडबॉल के खेल में रेफरी के द्वारा जो येलो कार्ड दिखाया जाता है ये किसका संकेत है? तो हैंडबॉल में जो येलो कार्ड दिखाया जाता है वो है चेतावनी का संकेत हो जाएगा, ऑप्शन सी चेतावनी का। नेक्स्ट सवाल क्वेश्चन नंबर चौदह, किस देश में 2022 की जो राष्ट्रमंडल खेल है कॉमनवेल्थ गेम्स हैं ये आयोजन किया जाएगा? तो किस देश में 2022 में राष्ट्रमंडल खेल आयोजित होने वाले हैं? तो इंग्लैंड में होंगे। 2022 में बर्मिंघम इंग्लैंड में आयोजित होने वाले हैं। और इससे पहले 2018 में जो राष्ट्रमंडल खेल आयोजित किए गए थे वो गोल्ड कोस्ट और क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किए गए थे, ये भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से किस खेल या फिर स्पोर्ट्स में खेलने के लिए गेंद की आवश्यकता होती है? तो गेंद की जो आवश्यकता होती है वो आपकी वॉलीबॉल करेक्ट हो जाएगा, बाकी ऊंची कूद, कराटे, खो खो इसमें नहीं होती है, आप सभी को पता होना चाहिए, काफ़ी इजी सवाल था। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा टेनिस के ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट के अंतर्गत नहीं आता है? तो ये हो जाएगा कोरिया ओपन। देखिए जो टेनिस के चार ग्रैंड स्लैम है वो कौन से हैं? तो फ्रेंच ओपन हो गया, विंबलडन ओपन हो गया, यूएस ओपन हो गया और चौथा यहाँ पर हो जाएगा आपकी ऑस्ट्रेलियन ओपन है। और बहुत बार सवाल पूछा जाता है ये किस सरफेस पे खेले जाते हैं, तो चारों ही यहाँ पर अलग अलग सरफेस है। जैसे कि मैं फ्रेंच ओपन की बात करूँ जो कि लेट मई और अर्ली जून में खेला जाता है, तो ये सरफेस है वो क्ले हो जाएगी। विंबलडन में ग्रास की सरफेस रहती है, यूएस ओपन में हार्ड सरफेस है और ऑस्ट्रेलियन ओपन में भी हार्ड सरफेस है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न में से किस खेल में गेंद की पासिंग, किकिंग, हैंडिंग और थ्रोइंग शामिल होती है? तो किस स्पोर्ट में गेंद की पासिंग, किकिंग, हैंडिंग और थ्रोइंग शामिल होती है? तो ये हो जाएगा आपकी फुटबॉल।
अगला सवाल यहाँ पर निम्नलिखित में से किस खेल में किसी प्रतिद्वंदी को पटखनी देकर दबोचे रखने के लिए अंक दिए जाते हैं? तो प्रतिद्वंदी को पटखनी देकर दबोचे रखने के लिए जो अंक दिए जाते हैं वो दिए जाते हैं कुश्ती में, रेसलिंग, ऑप्शन सी करेक्ट है इसमें। अगला सवाल, भारतीय एथलीट दूती चंद निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़ी हुई है? जो भारतीय एथलीट दूती चंद है वो है तेज दौड़ स्प्रिंटिंग। अब देखिए तेज दौड़ में कौन सी दौड़ें होती हैं? तो 100 मीटर की रेस है, 200 मीटर की रेस है और 400 मीटर की रेस है। ये तीनों ही तेज दौड़ की हैं। तो 400 मीटर तक जो रेस है वो है स्प्रिंटिंग के अंतर्गत आती है, जिसमें दूती चंद है ये तेज दौड़ का जो स्पोर्ट है इनका। अगला सवाल देखिए, प्रसिद्ध लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड निम्नलिखित में से किस स्थान पे है? तो क्रिकेट का जो लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड है वो है लंदन में। अब देखिए यहाँ से जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि अभी जो प्रथम सबसे जो क्रिकेट बड़ा स्टेडियम है वो कौन सा है? तो मेलबर्न पहले था, मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया में स्थित मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड है, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम अब हो चुका है, जिसकी दर्शक क्षमता के अकॉर्डिंग बात हो रही है एक लाख चौबीस इनकी दर्शक क्षमता है। और अभी जो प्रथम है वो है सरदार पटेल स्टेडियम या फिर इसका नाम मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम जो कि अहमदाबाद गुजरात में है। इसकी दर्शक क्षमता यहाँ पर एक लाख दस हज़ार है जो कि फर्स्ट है। यदि आप अभी तक कंटिन्यू वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट करके बताइए तीसरा स्टेडियम कौन सा है। मैं बहुत बार वीडियो में बता चुका हूँ। किस टीम ने रणजी ट्रॉफी अधिकतम बार जीती है? तो किस टीम ने रणजी ट्रॉफी अधिकतम बार जीती है? अपन ने ऊपर देखा है मुंबई ने जीती है सबसे ज़्यादा बार इकतालीस बार। अगला सवाल देखिए, किसका जन्मदिवस भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? जो भारत का राष्ट्रीय खेल दिवस है किस डेट को होता है? तो उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। तो किसके जन्मदिवस पर? तो ध्यानचंद के जन्मदिवस पर ये मनाया जाता है। कबड्डी की टीम में स्थापन खिलाड़ियों को छोड़कर कितने खिलाड़ी होते हैं? तो मैदान में जो कबड्डी की बात करें तो सात खिलाड़ी एक बार मैदान में उतरेंगे और जो रिजर्व रहते हैं, आरक्षित रहते हैं वो पाँच खिलाड़ी। तो स्थापन खिलाड़ी यानी पाँच खिलाड़ियों को छोड़कर टोटल जो मैदान में रहते हैं वो सात खिलाड़ी रहते हैं। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। और जो स्थापन है टोटल यहाँ पर सात ये और पाँच रिजर्व में रहते हैं। अगला सवाल देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कितने वर्ष पर आयोजित किया जाता है? तो ये आपके चार वर्ष के अंतराल में आयोजित किए जाते हैं। और 2022 में, सॉरी मैं 18 की बात करूं, 2018 के ये ग्रीष्मकालीन है, लेकिन यहाँ पर मैं विंटर का दे रखा है। 2018 का जो विंटर ओलंपिक है, देखिए इससे पहले 2016 का ग्रीष्मकालीन है, 2016 में रियो डे जेनेरियो ब्राजील में हुआ था और 2020 में जो अभी प्रस्तावित टोक्यो जापान में था वो पोस्टपोन होकर 2021 में कर दिया गया है। और ये विंटर ओलंपिक है 2018 में साउथ कोरिया में हुआ था और 2022 में होने वाले हैं वो बीजिंग चाइना में होंगे।
अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, अंतरिक्ष यात्रियों को प्रशिक्षित करने के लिए निम्न में से किस खेल का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें ऑप्शन दे रखा है, ये आपके आरपीएफ कांस्टेबल में पूछा हुआ सवाल है कि उत्पतन स्पोर्ट, पता नहीं यहाँ पर ये मेरे को नहीं मिला है कि किस टाइप का स्पोर्ट है। तो अंतरिक्ष यात्रियों को इस टाइप से सवाल था जिसमें आंसर दे रखा था उन्होंने उत्पतन स्पोर्ट। आप कमेंट करके बता सकते हो इसके बारे में यदि आपको नॉलेज है। अगला सवाल देखिए, मध्यांतर को छोड़कर कबड्डी मैच की अवधि क्या होती है? नहीं, इंटरवल को छोड़ दें तो कबड्डी मैच की जो अवधि रहती है वो 40 मिनट की टोटल टाइम रहता है कबड्डी में। और यहाँ पर एक सवाल बहुत बार पूछा हुआ है कि कबड्डी में जो रेड दी जाती है वो कितना समय की रहती है? तो रेडर को 30 सेकंड के भीतर वापस आना पड़ता है, अर्थात रेडर के पास एक सिंगल रेड में 30 सेकंड का समय मिलता है। आगे एक सवाल आएगा, जो रेड टर्म्स है वो किस खेल से जुड़ा हुआ, तो ये कबड्डी का है। कबड्डी में टोटल कितने खिलाड़ी मैदान में उतरते हैं? तो सात, सात खिलाड़ी एक बार मैदान में उतरते हैं और शेष पांच खिलाड़ी यहाँ पर रिजर्व में रहते हैं। अगला सवाल देखिए, वॉलीबॉल के खेल में यदि रेफरी अपने हाथों के दोनों अंगूठों को एक साथ ऊपर उठाता है तो ये किसका संकेत है? तो वॉलीबॉल में रेफरी यदि दोनों अपने हाथों के दोनों अंगूठों को एक साथ ऊपर उठाता है तो ये संकेत है डबल फॉल्ट एंड रिप्ले का संकेत है। अब मैं वॉलीबॉल की बात करूं तो कितने खिलाड़ी इसमें रहते हैं एक टीम में? तो दो टीम है जिसमें एक प्रत्येक टीम में छः खिलाड़ी रहते हैं वॉलीबॉल में, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला सवाल देखिए, हाँ यहाँ पर साइखोम मीराबाई चानू को 2018 में किसके लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? यानी ये किस स्पोर्ट से संबंधित है? मीराबाई चानू की बात करें तो भारोत्तोलन से संबंधित स्पोर्ट है और किस राज्य से बिलोंग करती हैं? तो मीराबाई चानू है ये मणिपुर राज्य के निवासी हैं। नेक्स्ट सवाल यहाँ पर शब्द है अपर कट, हुक और जेब निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो ये मुक्केबाजी के हैं। अपर कट है, हुक है और जेब टर्म्स हैं, ये आपके मुक्केबाजी की हो जाएगी, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट यहाँ पे अपराइज है और स्विंग साल्टो शब्द है, ये किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो ये है जिम्नास्टिक्स के। ये जो टर्म्स हैं ये जिम्नास्टिक्स की टर्म आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट यहाँ पे सवाल नंबर थर्टी वन कि 2006 में पाकिस्तान के विरुद्ध मैच के पहले ही ओवर में, मैच के पहले ही ओवर में हैट्रिक यानी तीन लगातार विकेट ली थी। इस प्रकार वे ऐसा करने वाले पहले और आज तक के एकमात्र गेंदबाज हैं। तो ये इरफान पठान ने ली थी, टेस्ट मैच हुआ था 2006 में, तो पाकिस्तान के विरुद्ध ली थी इन्होंने, मैच के पहले ही ओवर में हैट्रिक ले ली थी। तो ऐसे करने वाले ये एकमात्र गेंदबाज बने हैं इरफान पठान। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर 32, मैराथन निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये एथलेटिक्स से संबंधित हो जाएगी मैराथन। और मैराथन में जो दौड़ रहती है वो कितने किलोमीटर की रहती है? तो ये लंबी दूरी की दौड़ प्रतियोगिता है मैराथन, जिसकी जो आधिकारिक दूरी है वो है बयालीस पॉइंट वन नाइन फाइव किलोमीटर यानी छब्बीस मील की दूरी है।
और ये आमतौर पर सड़क दौड़ के तौर पर दौड़ी जाती हैं। अगला सवाल यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्नलिखित में से कौन सा स्पोर्ट्स है कबड्डी की तरह एक सस्ता खेल है क्योंकि इसमें अधिक उपकरण की आवश्यकता नहीं रहती है? तो ये हो जाएगा खो खो। और खो खो में किसी भी प्रकार के उपकरण की आवश्यकता यहाँ पर नहीं रहती है। और खो खो में कितने खिलाड़ी यहाँ पर भाग लेते हैं? तो प्रत्येक खो खो टीम में टोटल बारह खिलाड़ी होते हैं, लेकिन यहाँ पे मैदान में कितने रहते हैं? तो प्रतियोगिता के दौरान प्रत्येक टीम के केवल नौ खिलाड़ी मैदान में उतरते हैं और बाकी तीन है वो आरक्षित रिजर्व में रहते हैं। तो नौ खिलाड़ी एक समय में मैदान में रहते हैं। अगला सवाल, निम्न में से कौन सी स्पर्धा स्प्रिंटिंग के अंतर्गत आती है? तो स्प्रिंटिंग यानी जो तेज दौड़ रहती है उसमें सौ मीटर की दौड़ हो जाएगी, आपके ऑप्शन ए करेक्ट है। अब देखिए स्प्रिंटिंग में यहाँ पर सौ मीटर, दो सौ मीटर और चार सौ मीटर की रेस रहती है। स्प्रिंट यानी run short distance as fast as you can, थोड़ी दूरी अति वेग से दौड़ना स्प्रिंट होता है। अगला सवाल यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बिलियर्ड से संबंधित है? तो कैनन हो जाएगा। वैसे कैनन का क्या अर्थ होता है? कैनन का अर्थ होता है तोप। और कौन सा टर्म्स है बिलियर्ड से संबंधित है? तो ये कैनन हो जाएगा, बिलियर्ड से संबंधित टर्म्स हैं। बाकी खो हो जाएगी, खो खो में खो दी जाती है, गुगली, लेग बाई, ये क्रिकेट की टर्म्स हैं। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, यहाँ पर चाइना का राष्ट्रीय खेल पूछा, मैंने आपको ऊपर बता चुका हूँ, जो पिंग पोंग टेबल टेनिस है और ये है नेशनल स्पोर्ट ऑफ चाइना है, इसे पिंग पोंग भी कहा जाता है वहाँ पर। निम्न में से कौन सा एक बैडमिंटन खिलाड़ी है? तो अश्विनी पोनपा है, ये बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं, भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी अश्विनी पोनपा। अगला सवाल, निम्न में से किस उपकरण का संबंध भारोत्तोलन से है? तो यहाँ पर जो उपकरण दे रखा है इसमें बारबेल जो उपकरण है उसका संबंध है भारोत्तोलन से। बाकी मैं आपको शटल कॉक के बारे में बता चुका हूँ, ये दोस्तों है आपकी बैडमिंटन का। और रैकेट है, रैकेट भी आपके, रैकेट यहाँ पर टेनिस में भी यूज होता है, स्क्वैश में भी होता है, रैकेट बॉल में और बैडमिंटन में इसका प्रयोग किया जाता है। और शटल कॉक यहाँ पे बैडमिंटन में। तो यहाँ पर बारबेल का आपको पूछा था तो जो कि भारोत्तोलन हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, पेनल्टी थ्रो शब्द किस स्पोर्ट से जुड़ा हुआ है? तो पेनल्टी थ्रो है ये हैंडबॉल का टर्म्स हो जाएगा, ऑप्शन ए इसमें। 2018 के अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित रोहन बोपन्ना किस खेल में जुड़े हुए हैं? तो रोहन बोपन्ना की बात करें तो ये टेनिस के खिलाड़ी हैं, रोहन बोपन्ना है टेनिस के प्लेयर हैं। ड्यूस शब्द है ये किस खेल के साथ जुड़ा हुआ है? बहुत बार सवाल पूछे गए हैं। ड्यूस टर्म्स है ये लॉन टेनिस का है, इसके अतिरिक्त यहाँ पे बैडमिंटन में भी ड्यूस टर्म्स का यूज होता है, तो ड्यूस टेनिस और बैडमिंटन दोनों का है। अगला सवाल देखिए, वॉलीबॉल खेल में स्पाइक को अन्य किस नाम से जाना जाता है? स्पाइक को जो जंप लगा के नेट के ऊपर से बॉल को बहुत तेज वेग से यहाँ पर दाब लगा के फेंका जाता है तो वो होता है स्पाइक। स्मैश यहाँ पर इसे स्पाइक कहा जाता है, यानी इसका अन्य नाम हो जाएगा स्मैश हो जाएगा। ऑप्शन डी करेक्ट है। जो वॉलीबॉल है उसमें नेट के ऊपर से जंप लगा के बॉल को थ्रो किया जाता है। अगला सवाल देखिए, पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2011 में मैन ऑफ द सीरीज का खिताब किसने जीता है? तो जो क्रिकेट वर्ल्ड कप 2011 है ये भारत ने जीता था और मैन ऑफ द सीरीज का खिताब जीता था युवराज सिंह ने। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, युवराज सिंह ने जीता है मैन ऑफ द सीरीज. अगला सवाल देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 44, लेग बिफोर विकेट शब्द है ये किस स्पोर्ट से जुड़ा हुआ है? तो लेग बिफोर विकेट यानी एल बी डब्ल्यू है, ये क्रिकेट का टर्म्स है। जब आपका पैर है वो यहाँ पर विकेट की स्टंप के आगे आ जाता है उस केस में और यहाँ पर आउट हो जाते हैं तो वो एल बी डब्ल्यू आउट, ये क्रिकेट का है। कबड्डी का उद्गम स्थान आपको पूछा है तो ये भारत से हो जाएगा, कबड्डी का उद्गम स्थान है भारत से। अगला सवाल देखिए, प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल किस देश से संबंधित हैं? तो राफेल नडाल का देश आपको पूछा है तो स्पेन के हैं, ये प्रसिद्ध टेनिस प्लेयर है राफेल नडाल हैं। तो स्पेन का अन्य जो प्लेयर हैं फेमस यहाँ पर नोवाक जोकोविक हैं, ये आपके सर्बिया के हैं। रोजर फेडरर है, ये स्विट्जरलैंड के हैं। तो ये तीनों ही प्लेयर हैं, फेमस प्लेयर हैं। तो इसमें जो टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल हैं स्पेन के, बाकी नोवाक जोकोविक सर्बिया के हैं, रोजर फेडरर टेनिस खिलाड़ी ये स्विट्जरलैंड के हैं। निम्न में से किस खिलाड़ी का संबंध हॉकी से है? तो धनराज पिल्ले का संबंध यहाँ पर हॉकी से हो जाएगा। बाकी जो ऑप्शन में आपके दे रखे हैं महेश भूपति हैं, तो ये इंडियन टेनिस खिलाड़ी हैं। मनिका बत्रा की बात करें तो ये टेबल टेनिस प्लेयर हैं। रोजर माइकल बिन्नी है, ये इंडियन क्रिकेटर हैं। और यहाँ पर धनराज पिल्ले हैं जो कि हॉकी से हैं। अगला सवाल देखिए, टू हैंड्स स्नैच निम्न में से किस खेल या स्पर्धा से संबंधित है? तो टू हैंड्स स्नैच है ये भारोत्तोलन से संबंधित हो जाएगा, टू हैंड्स स्नैच भारोत्तोलन। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा स्पोर्ट्स है जंपिंग इवेंट्स के अंतर्गत आता है? तो यहाँ पर पोल वॉल्ट जो बांस कूद है ये जंपिंग इवेंट के अंतर्गत आता है। जंपिंग इवेंट्स में कौन से आते हैं? तो चार जंपिंग इवेंट से कौन सी है? हाई जंप हो गया, लॉन्ग जंप हो गया, ट्रिपल जंप हो गया और पोल वॉल्ट हो गया जो कि बांस कूद है। तो चारों यहाँ पर जंपिंग इवेंट के अंतर्गत हैं। अगला सवाल देखिए, कौन सी कुश्ती की शैली कुश्ती से संबंधित है? तो कौन सी शैली यहाँ पर कुश्ती से संबंधित है? तो इसमें आ जाएगा ब्रिजिंग। तो ब्रिजिंग शैली ये कुश्ती से संबंधित आपको याद में रखना है, ब्रिजिंग। साक्षी मलिक का संबंध किस स्पोर्ट से है? तो साक्षी मलिक है ये कुश्ती से है। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर 52, किस शीतकालीन खेल में राइफल का प्रयोग किया जाता है? तो बैथलॉन, बैथलॉन में राइफल का प्रयोग किया जाता है। बैथलॉन में किसका प्रयोग किया जाता है? इक्विपमेंट की बात करूं तो स्की का किया जाता है, पोल्स का किया जाता है और राइफल का किया जाता है। बाइथलॉन एक शीतकालीन खेल है जो कि क्रॉस कंट्री स्कीइंग और राइफल शूटिंग को जोड़ता है। अगला सवाल देखिए, बिशन सिंह बेदी किस खेल के एक महान भारतीय खिलाड़ी हैं? तो क्रिकेट के हैं, बिशन सिंह बेदी हैं। ये पूर्व भारतीय क्रिकेटर जो कि मुख्यतः बाएं हाथ की परंपरागत गेंदबाज थे। उन्होंने भारत के लिए उन्नीस से उन्नीस तक टेस्ट क्रिकेट खेला है और वे प्रसिद्ध भारतीय स्पिन चौकड़ी का हिस्सा भी थे। उन्होंने 22 टेस्ट मैचों में भारत की कप्तानी भी की है। नेक्स्ट यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा कौशल फुटबॉल के खेल से संबंधित नहीं है? कौन सा कौशल फुटबॉल के खेल से संबंधित नहीं है? तो स्टंपिंग हो जाएगा। स्टंपिंग ये क्रिकेट का टर्म्स है, बाकी ड्रिबलिंग है, किकिंग है, हैंडिंग है, ये फुटबॉल के टर्म्स हैं, आपको ध्यान में रखना है। ड्रिबलिंग है, किकिंग है, हैंडिंग है। और अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर 55, गोला चुट स्वदेशी जो खेल है ये किस राज्य से संबंधित है? तो जो गेला चुट है ये त्रिपुरा का एक स्वदेशी स्पोर्ट है, गेला चुट त्रिपुरा से है। नेक्स्ट यहाँ पे question number 56, federation international de tir à l'arc या फिर जो फीटा है, यानी जो आपको पूछा है एफ आई टी ए निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो ये तीरंदाजी का हो जाएगा, आर्चरी का। फेडरेशन इंटरनेशनल डी टीर आई आर्क है, ये जो गवर्निंग बॉडी है स्पोर्ट आर्चरी की है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड में है। और नेक्स्ट सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर 57, दौड़ प्रतिस्पर्धा के निम्न में से किस वर्ग में बैटन एक्सचेंज शामिल होता है? तो बैटन जो एक्सचेंज शामिल होता है वो चार गुणा सौ, जो चार सौ चार गुणा सौ मीटर रिले दौड़ होती है, इसमें आपकी बैटन एक्सचेंज को शामिल किया जाता है। और चार गुणा जो ये सौ मीटर की रिले दौड़ थी, चार गुणा सौ की। बाकी मैं बात करूँ चार गुणा चार सौ मीटर रिले या फिर लंबी रिले एक एथलेटिक ट्रैक इवेंट है जिसमें टीम में चार धावक होते हैं और प्रत्येक चार सौ मीटर पर एक लैप यहाँ पर पूरा करते हैं। रणजी ट्रॉफी जिसका नाम राजकुमार रणजीत सिंह के नाम पर पड़ा है, निम्न में से किस खेल से संबंधित है? आपको पूछा है रणजी ट्रॉफी राजकुमार रणजीत सिंह के नाम पर पड़ा है, ये किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से संबंधित हो जाएगा। निम्न में से किस खेल या स्पर्धा में खेलने के लिए एक बॉल की आवश्यकता होती है? तो टेबल टेनिस में बॉल की होती है, बाकी शतरंज, कराटे और कुश्ती में नहीं रहती हैं। अगला सवाल, शब्द पद जंप बॉल निम्न में से किस स्पोर्ट से संबंधित है? तो जंप बॉल यहाँ पर बास्केट बॉल से संबंधित हो जाएगी, जंप बॉल बास्केट बॉल से हो जाएगी। बास्केट बॉल की बात करूँ तो इसमें एक टीम में कितने खिलाड़ी यहाँ पर रहते हैं? तो पांच प्लेयर, बास्केटबॉल में पांच खिलाड़ी रहते हैं प्रत्येक टीम में। और जो अन्य ऑप्शन थे आपके वॉलीबॉल था, तो वॉलीबॉल में कितने रहते हैं? तो वॉलीबॉल में टोटल छः खिलाड़ी रहते हैं मैदान में। और क्रिकेट और फुटबॉल हॉकी में ग्यारह खिलाड़ी रहते हैं। तो ये खिलाड़ी कौन से स्पोर्ट में कितने हैं आप ज़रूर याद करना। आपको बास्केटबॉल में होते हैं वो, देखिए आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। एक सवाल पूछा हुआ है जो रग्बी है, तो रग्बी में कितने खिलाड़ी खेलते हैं रग्बी जो स्पोर्ट है उसमें आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, इंपॉर्टेंट सवाल है। बास्केटबॉल का मैंने बताया पाँच खिलाड़ी, वॉलीबॉल में छः खिलाड़ी, क्रिकेट फुटबॉल हॉकी में ग्यारह खिलाड़ी।
अगला सवाल देखिए यहाँ पर भारतीय पारंपरिक खेल यहाँ पर इंसुकनार किस राज्य से संबंधित है? जो पारंपरिक खेल इंसुकनार है ये मिजोरम राज्य का है, ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला सवाल देखिए, भारत ने स्वतंत्र होने के बाद पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय हॉकी टीम पर आधारित हिंदी फिल्म कौन सी है? तो भारत के स्वतंत्र होने के बाद पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने वाली जो भारतीय हॉकी टीम है उस पर आधारित मूवी आपको पूछे तो ये गोल्ड मूवी है जो कि 15 अगस्त 2018 को रिलीज़ की गई थी, जिसमें स्टारिंग की बात करें तो इसमें अक्षय कुमार, मौनी रॉय और कुणाल कपूर हैं। अगला सवाल देखिए, निम्न में से कौन सा खेल कोरिया का पारंपरिक मार्शल आर्ट है? तो ये टाइक्वांडो हो जाएगा जो कि कोरिया का पारंपरिक मार्शल आर्ट है। निम्न में से कौन सा खेल समूह में नहीं खेला जाता है? तो ये भारोत्तोलन है जो कि समूह में नहीं खेला जाता। क्रिकेट, फुटबॉल, बास्केटबॉल है, ये ग्रुप में खेले जाते हैं। रेड शब्द निम्नलिखित में से किस खेल स्पोर्ट से जुड़ा हुआ है? तो रेड है ये कबड्डी में, मैंने आप बता चुका हूँ ऊपर आपको। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर 66, निम्नलिखित में से खिलाड़ियों में कौन सा खिलाड़ी बिलियर्ड्स या फिर स्नूकर के साथ जुड़ा हुआ है? तो पंकज आडवाणी है। पंकज आडवाणी जो इंडियन बिलियर्ड्स और स्नूकर प्लेयर हैं और ये 23 टाइम वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं। और अगला सवाल देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 67, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो ड्यूरंड कप है ये फुटबॉल का टूर्नामेंट है, तो ड्यूरंड कप आप याद रखिए फुटबॉल से संबंधित हो जाएगा। और यहाँ पर 2019 में डूरंड कप की जो चैंपियन है वो है गोकुलम केरला, ये भी आपको याद में रखना है। सर्विस शब्द निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो सर्विस हो जाएगा यहाँ पर बैडमिंटन का, टेनिस और बैडमिंटन दोनों के ये टर्म्स हैं सर्विस। अगला सवाल यहाँ पर डबल फॉल्ट शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? तो डबल फॉल्ट है ये टेनिस का टर्म है, ये आपको याद में रखना है डबल फॉल्ट टेनिस में। स्टिक के द्वारा हिटिंग, स्टॉपिंग, ड्रिबलिंग की क्रियाओं का संबंध किस खेल से है? तो स्टिक के द्वारा यहाँ पर हिटिंग, स्टॉपिंग और ड्रिबलिंग करना है, ये हॉकी से हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट है, स्टिक के द्वारा हॉकी में। अगला सवाल यहाँ पर महान भारतीय खिलाड़ी विजय अमृतराज निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो विजय अमृतराज की बात करें तो ये लॉन टेनिस के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट यहाँ पर 2022 में आयोजित होने वाले जो शीतकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो बीजिंग चाइना में आयोजित होने वाला है 2022 के शीतकालीन ओलंपिक हैं। और 2018 में जो आयोजित हुए थे ये, तो ये प्योंगचांग साउथ कोरिया में आयोजित हुए थे। और उसके बाद जो 2022 के बाद 2026 में होंगे वो होंगे आपकी इटली में। अगला सवाल यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 73, पहला मेंस 2020 क्रिकेट विश्व कप 2007 किस टीम ने जीता है? तो प्रथम men's 2020 cricket world cup 2007 है ये भारतीय टीम ने जीता है जो कि। और 2020 का जो ICC men's T twenty world cup है ये आपके शेड्यूल्ड है seventh ICC men's T twenty world cup tournament है जो कि 18 अक्टूबर से 15 नवंबर 2020 को शेड्यूल्ड किया गया है, ऑस्ट्रेलिया में आयोजित होगा। इससे पहले 2016 में जो आईसीसी वर्ल्ड 2020 वर्ल्ड कप हुआ था ये चैंपियन रही थी वेस्ट इंडीज जो कि भारत में आयोजित हुआ था 2016 का।
अगला सवाल यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा खेल विंटर ओलंपिक का भाग है? कौन सा स्पोर्ट यहाँ पर विंटर ओलंपिक खेल का भाग है? तो क्रॉस कंट्री स्कीइंग हो जाएगा विंटर ओलंपिक का। भारत ने 2011 के क्रिकेट विश्व कप के पुरुष वर्ग में किस देश को फाइनल में हराया था? 2011 का भारत क्रिकेट वर्ल्ड कप जीता था तो फाइनल में श्रीलंका को भारत ने हराया था। कबड्डी के खेल में संबंधित निम्न में से किस क्रिया को खेल के नियम का उल्लंघन माना जाता है? तो ये टो टच को हो जाएगा उल्लंघन माना जाता है। बाकी यहाँ पर ड्रिबलिंग की बात करूँ तो ये जुड़ा हुआ है फुटबॉल, बास्केटबॉल है, वाटर पोलो है और पीछे आपकी हॉकी में भी आया था, स्टिक के माध्यम से ड्रिबलिंग की जाती है, यानी आप दो खिलाड़ी हैं और आपके पास बॉल है, आप उनसे चुका कर आगे पास करना चाहते हो या फिर सीधे ले जाना चाहते हो, तो जिस प्रकार से आप क्रियाएं करके उस बॉल को खिलाड़ी को कंफ्यूज करके उससे हटा के ले आगे लेके जाते हो तो वो ड्रिबलिंग होती है। और ये फुटबॉल में है, बास्केटबॉल में है, वाटर पोलो में है और बाकी हॉकी में भी होती है। तो आपको पूछा है यहाँ पर टो टच वाला है ये और इसमें ड्रिबलिंग ऑप्शन में है, तो मैंने आपको बता दिया है। आगे सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 77, स्पोर्ट के प्रशिक्षण में कौन आत्मविश्वास बढ़ाने, मनोबल मजबूत करने में मददगार होता है और एक मित्र तथा परामर्शदाता के रूप में वो कार्य करते हैं? तो कोच हो जाएगा। काफ़ी इजी सवाल यहाँ पर। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 78, किस स्पोर्ट में गेंद को प्रतिद्वंद्वी की टोकरी में फेंकने का लक्ष्य होता है? तो बास्केटबॉल में गेंद को प्रतिद्वंदी की टोकरी में बास्केट में फेंकने का जो टारगेट रहता है। और बास्केटबॉल की बात करूं तो मैं ऊपर बता भी चुका हूं आपको, पांच खिलाड़ी हैं प्रत्येक टीम में रहते हैं और बास्केटबॉल राजस्थान का राज्य खेल है, ऑफिशियल स्पोर्ट है राजस्थान का। अगला सवाल यहाँ पर, किस विश्व युद्ध के कारण निम्न में से किस वर्ष ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल का आयोजन कैंसिल रद्द करना पड़ा था ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल को? तो विश्व युद्ध के कारण 1916 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल को कैंसिल करना पड़ा था। और समर ओलंपिक गेम्स की बात करूं तो इसकी शुरुआत हुई थी तो प्रथम ये अठारह सौ छियानवे में एथेंस किंगडम ऑफ ग्रीस में आयोजित किए गए थे। अगला सवाल देखिए, निम्न में से कौन सा खेल ये या फिर स्पोर्ट है वो शीतकालीन ओलंपिक खेल है? तो आइस हॉकी हो जाएगा शीतकालीन। नेक्स्ट यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा संगठन ओलंपिक खेलों को विनियमित करता है? तो ये अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, जिसका हेडक्वार्टर लोजेन स्विट्जरलैंड में है, इसकी स्थापना अठारह सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई थी, जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है लोजेन स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। उपकरण पोमेल हॉर्स किस खेल से जुड़ा हुआ है? जो उपकरण पोमेल हॉर्स है ये जिम्नास्टिक से जुड़ा हुआ है उपकरण। अगला सवाल देखिए, ओलंपिक खेलों में कुश्ती की कितनी शैलियां हैं? तो टोटल दो शैलियां हैं ओलंपिक स्पोर्ट में कुश्ती की, दो कौन सी हैं? तो एक तो आपकी ग्रीको रोमन कुश्ती है, एक है फ्री स्टाइल कुश्ती, ये दो है आपकी।
नेक्स्ट यहाँ पे निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने ओलंपिक खेलों में सबसे ज़्यादा यहाँ पर पदक जीते हैं? तो अमेरिकी तैराक माइकल फेल्प्स हैं, जिन्होंने व्यक्तिगत और टीम स्पर्धा दोनों में टोटल 28 पदक जीते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा तेईस स्वर्ण पदक, तीन रजत और दो कांस्य पदक है। तो माइकल फेल्प्स के नाम ये रिकॉर्ड हैं, जो कि अमेरिकी तैराक हैं। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर 85, फुटबॉल के खेल में किसी खिलाड़ी को चेतावनी देने के लिए किस कार्ड का उपयोग किया जाता है? तो ये पीला कार्ड है। अगला सवाल यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 86, निम्न में से किस स्पोर्ट में एक छोटे से गेंद को कुछ स्ट्रोक में एक छिद्र में डालना होता है? तो छोटे से गेंद को कुछ स्ट्रोक में एक हॉल के अंदर डालना होता है, तो ये गोल्फ स्पोर्ट पूछा है, तो गोल्फ में ऐसे होता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन जो एक ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है, निम्नलिखित में से किस स्पोर्ट से जुड़ा हुआ है? तो ऑस्ट्रेलियन ओपन है, ये टेनिस का टूर्नामेंट है। अगला यहाँ पर एरोबिक्स शब्द निम्नलिखित में से किस स्पोर्ट से संबंधित है? तो एरोबिक्स टर्म्स है, ये जिम्नास्टिक्स का टर्म्स है, आपको याद में रखना है जिम्नास्टिक्स। निम्न में से किस स्पोर्ट में जीत का पॉइंट इप्पॉन कहलाता है? किस स्पोर्ट में जीत का पॉइंट, काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, इप्पॉन है ये जूडो में जो जीत का पॉइंट है वो इप्पॉन कहलाता है, जूडो हो जाएगा। पैरा ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? तो पैरा ओलंपिक का स्वर्ण पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय की बात करें तो मरियप्पन थांगावेलू हैं, और मरियप्पन थांगावेलू जो कि इंडियन पैरा ओलंपिक एक हाई जंपर हैं और पैरा ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाले ये पहले भारतीय हैं, जो कि 2016 में इन्होंने समर ओलंपिक में हाई जंप में ये गोल्ड मेडल जीता था। अगला सवाल यहाँ पर कॉर्नर किक शब्द किस खेल से संबंधित है? तो कॉर्नर किक जो टर्म है ये फुटबॉल की टर्म है, कॉर्नर किक। अगला सवाल यहाँ पर राज साजी थॉमस निम्न में से किस स्पोर्ट से संबंधित हैं? तो साजी थॉमस की बात करें तो ये नौकायन से संबंधित हैं। साजी थॉमस हैं, इंडियन रोवर हैं जो कि केरला से रहने वाले हैं। विजय हजारे ट्रॉफी का संबंध किस स्पोर्ट से है? विजय हजारे ये क्रिकेट की ट्रॉफी है। 2019-20 में विजय हजारे ट्रॉफी में चैंपियन रही थी कर्नाटक का, जो कि चौथा टाइटल है ये इनका, सबसे ज़्यादा बार जीत चुकी है वो तमिलनाडु है। टोटल पाँच टाइटल तमिलनाडु के पास में है और विजय हजारे ट्रॉफी ये क्रिकेट की ट्रॉफी है। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से किस खेल में बल्ले की ज़रूरत होती है? तो सॉफ्ट बॉल में बल्ले की ज़रूरत होती है, बाकी फुटबॉल, रग्बी, वॉलीबॉल में नहीं होती है। सॉफ्ट बॉल में नंबर ऑफ प्लेयर्स की बात करते हो प्रत्येक टीम में नौ खिलाड़ी होते हैं सॉफ्ट बॉल में, याद रखना आपको। अगला सवाल देखिए, क्रिकेट मैच शुरू करने के लिए प्रत्येक टीम के पास एओजी खिलाड़ियों के अतिरिक्त कितने खिलाड़ी होने चाहिए? मतलब क्रिकेट में जो टोटल पंद्रह खिलाड़ी होते हैं, तो आपको पूछा है एओजी के अतिरिक्त टोटल रहते हैं ग्यारह प्लस चार यहाँ पर आपके रिजर्व में हो जाएंगे, यानी टोटल पंद्रह में से ग्यारह खिलाड़ी आपका सही हो जाएगा क्रिकेट में। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर 96, जो जल्लीकट्टू है तमिलनाडु का खेल है, वो संबंधित है बैलों की लड़ाई से।
और स्किट और पिस्तौल शब्द किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो स्किट और पिस्तौल ये शूटिंग से जुड़े हुए हैं। खो खो के खेल में खो शब्द का अर्थ क्या है? तो खो का अर्थ है जाओ पकड़ो, जाओ और पकड़ो, ये खो का अर्थ रहता है। निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति जिम्नास्टिक से संबंधित है? तो दीपा कर्माकर है, ये जिम्नास्टिक से संबंधित है, भारतीय खिलाड़ी जो कि त्रिपुरा से बिलोंग करती है, बहुत बार पूछा हुआ है। और कर्माकर उन पांच महिलाओं में से एक हैं जो कि सफलतापूर्वक प्रोदनुआ वर्ल्ड परफॉर्म कर चुकी हैं। अगला सवाल देखिए, खो खो के खेल का मैदान है ये आयताकार होता है। नेक्स्ट यहाँ पे खेलों से संबंधित प्रावधानों का वर्णन भारतीय संविधान की किस सूची से संबंधित है? तो खेलों से संबंधित जो प्रावधान है वो भारतीय संविधान की कौन सी लिस्ट में है? तो ये राज्य सूची हो जाएगा। राज्य सूची की बात करूं तो जो सेकंड ये लिस्ट है इसमें वर्तमान में टोटल 61 आइटम हैं। और प्रारंभ में भारत के संविधान की अनुसूची, ये जो राज्य सूची है, संघ सूची है और समवर्ती सूची है, ये आपकी रहती है। शेड्यूल कौन से अनुसूची में है? तो अनुसूची सात में है। और भारत के संविधान में अनुसूची सात में जो राज्य सूची है इसमें 66 आइटम थे, वर्तमान में 61 है। और जो यूनियन लिस्ट है इसमें टोटल 100 आइटम है अभी वर्तमान में। और जो समवर्ती सूची में टोटल कितने विषय हैं? तो वर्तमान में बावन विषय हैं। अगला सवाल यहाँ पर, भारोत्तोलकों के वर्गीकरण के लिए किस मापदंड का प्रयोग किया जाता है? तो भारोत्तोलकों के वर्गीकरण के लिए शरीर का भार यहाँ पर देखा जाता है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 103 है, कूच बिहार ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो कूच जो बिहार ट्रॉफी है ये दोस्तों क्रिकेट की है। India's national cricket tournament under 19 खिलाड़ियों की जो ये ट्रॉफी है कूच बिहार ट्रॉफी क्रिकेट की हो जाएगी, जो कि प्रथम बार 1945-46 के सीजन में हुई थी शुरुआत इसकी। फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया के रूप में कौन जाने जाते हैं? तो मिल्खा सिंह है, ये फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया के नाम से जाने जाते हैं। रिंग नेट और बॉल का संबंध निम्न में से किस खेल से है? जो रिंग के नीचे नेट होती है और बॉल है, ये तीनों ही बास्केटबॉल के टर्म्स हो जाएंगे। और अगला सवाल देखिए यहाँ पर, कर्लिंग खेल जो स्पोर्ट है ये कौन सा उपकरण प्रयोग किया जाता है? तो कर्लिंग स्पोर्ट में स्टोन का प्रयोग किया जाता है। देखिए कर्लिंग में होता क्या है, ये एक ऐसा खेल है जिसमें खिलाड़ी एक टारगेट क्षेत्र रहता है उसकी ओर बर्फ की जो छींट है उस पर पत्थर मारते हैं, जो चार संकेंद्रित सर्कल रहते हैं और इसमें ये स्पोर्ट खेला जाता है। इसमें जो टर्म्स है it is related to bowls हैं, बॉल्स और सफल बोर्ड है, ये रिलेटेड है, इससे संबंधित है। तो कर्लिंग में क्या होता है, स्टोन का प्रयोग किया जाता है जो कि बर्फ की छींट पर पत्थर मारे जाते हैं और चार संकेंद्रित सर्कल में इसको विभाजित किया जाता है। तो कर्लिंग में स्पॉट स्टोन हो जाएगा आपके। अगला सवाल देखिए 107, देवधर ट्रॉफी किस प्रतिस्पर्धा से जुड़ी हुई है? तो देवधर ट्रॉफी है ये क्रिकेट की है। 2019-20 में देवधर ट्रॉफी में चैंपियन है इंडिया बी रही है। टोटल तीन टीमें रहती हैं देवधर ट्रॉफी में, India A, India B, India C.
जो कि यहाँ पर तीन टीम सेलेक्ट की जाती है बीसीसीआई यानी board of control for cricket in India के द्वारा। और ये एक लिस्ट ए क्रिकेट कंपटीशन है, भारत का देवधर ट्रॉफी है, क्रिकेट का हो जाएगा। और 2019-20 में जो चैंपियन रही थी इंडिया बी रही थी। और ये जो फॉर्मेट है ये आपकी ओडीआई है, पचास ओवर का रहता है। इसमें निम्न में से किस खिलाड़ी का संबंध टेनिस से है? तो रोजर फेडरर का है, जो कि स्विट्जरलैंड के खिलाड़ी हैं। अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से किस स्पोर्ट की उत्पत्ति प्राचीन जापानी कला जुजुत्सु से हुई है? तो किस स्पोर्ट की उत्पत्ति प्राचीन जापानी कला जुजुत्सु से हुई है? तो ये जूडो की उत्पत्ति हुई है, वो जुजुत्सु से हुई है, जो एक जापानी कला है जूडो जुजुत्सु से। नेक्स्ट सवाल देखिए, 110 वॉलीबॉल खेल में रेफरी एक पीला कार्ड, देखिए पीला कार्ड है, ये चेतावनी का है। अगला सवाल, भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है। निम्न में से किस खेल में नेट की आवश्यकता होती है? तो बैडमिंटन में होती है, सभी को पता होना चाहिए। गोल्फ खेलने के लिए निम्न में से कौन से उपकरण की आवश्यकता रहती है? तो क्लब की रहती है। जो गोल्फ क्लब है, एक club use to hit a golf ball है, उसको हिट करने के लिए जो स्टिक रहती है, जो नीचे एक चम्मच की तरह इस टाइप से स्टिक रहती है और उसके माध्यम से गोल्फ बॉल को हिट किया जाता है। तो ये क्लब है, ये गोल्फ की टर्म हो जाएगी। गोल्फ खेलने के लिए कौन सा उपकरण की आवश्यकता है? तो क्लब की रहती है। अगला सवाल देखिए यहाँ पर थॉमस कप और ऊबर कप निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन के हैं। थॉमस कप और ऊबर कप है, ये बैडमिंटन के कप हैं। अगला सवाल, निम्न में से किस खेल में फ्लोर एक्सरसाइज भी सम्मिलित रहती है? तो जिम्नास्टिक में फ्लोर एक्सरसाइज भी सम्मिलित रहती है। नेक्स्ट यहाँ पर निम्न में से कौन सा कौशल है बेसबॉल से संबंधित है? कौन सा कौशल है बेसबॉल से संबंधित है? तो पिचिंग हो जाएगा बेसबॉल से। इसमें दोस्तों एक ऑप्शन है काइकिंग है, जो कायाकिंग है ये पानी के पार जाने के लिए कश्ती का उपयोग किया जाता है, कायक का उपयोग किया जाता है, पानी का स्पोर्ट है कायाकिंग है। और बेसबॉल है ये जो दो टीम के मध्य खेला जाता है जिसमें नाइन प्लेयर रहते हैं। बेसबॉल में एक टीम में नौ खिलाड़ी रहते हैं। इसकी टर्म है बैटिंग है, बेस रनिंग हो जाएगा। और डिफेंस में जो पिचिंग आपको पूछा गया है, पिचिंग और फील्डिंग डिफेंस में है, ऑफेंस में बैटिंग और बेस रनिंग हो जाएगा। तो जो बेस बॉल की टर्म है पिचिंग है, कौन कौशल है, ये बेस बॉल से संबंधित है। बेस बॉल में टोटल नौ खिलाड़ी खेलते हैं। अगला सवाल यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी फुटबॉल से संबंधित है? तो डेविड बेकहम है, ये फुटबॉल से संबंधित हैं। बाकी यहाँ पर जो तीन ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें नोवाक जोकोविच हैं, ये सर्बिया के टेनिस खिलाड़ी हैं। एंडी मर्रे भी ब्रिटिश टेनिस प्लेयर हैं और आंद्रे अगासी हैं, ये अमेरिकन टेनिस खिलाड़ी हैं। और डेविड रॉबर्ट जोसेफ बेकहम ये अंग्रेज फुटबॉल खिलाड़ी हैं, जो आपको पूछा गया है कौन सा खिलाड़ी फुटबॉल से संबंधित है, डेविड बेकहम है। बाकी नोवाक जोकोविच, एंडी मर्रे और आंद्रे अगासी हैं, ये तीनों ही टेनिस के खिलाड़ी हैं।
अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से किस खेल को खेलने के लिए एक उपकरण के रूप में ब्रूम की आवश्यकता, जो झाड़ू ब्रूम की आवश्यकता रहती है, तो कर्लिंग में खेलने के लिए जो उपकरण के रूप में ब्रूम की आवश्यकता होती है, कर्लिंग में आपको ऊपर बता चुका हूँ, जो कि एक बर्फ की सीट पर है, वो पत्थर की सहायता से यहाँ पर लक्ष्य क्षेत्र की ओर चार संकेंद्रित सर्कल में विभाजित किया जाता है और पत्थर मारते हैं बर्फ की सीट पर कर्लिंग में। अगला सवाल यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 119, फेडरेशन इंटरनेशनल दी नेटेशन एक्वेटिक्स यानी एफ I N A किससे संबंधित है? तो ये आपकी स्विमिंग हो जाएगा। फेडरेशन इंटरनेशनल डी नेटेशन है ये तैराकी से संबंधित है, जिसका हेडक्वार्टर लोजेन स्विट्जरलैंड में है। अगला सवाल देखिए 120, Roland Garros grand slam tennis tournament निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जो ग्रैंड स्लैम है, नाम है रोलैंड गैरोस ग्रैंड स्लैम, जो टेनिस टूर्नामेंट है ये फ्रेंच ओपन का हो जाएगा। जो ग्रैंड स्लैम चार टूर्नामेंट है, Australian Open, French Open, Wimbledon Open, US Open, इसमें आपको रोलैंड गैरोस का पूछा गया है तो ये फ्रेंच ओपन का है। अगला सवाल यहाँ पर मैग्नस कार्लसन निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो मैग्नस कार्लसन है ये नॉर्वे के हैं, जो कि शतरंज से जुड़े हुए हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 122, सोमरसॉल्ट शब्द का संबंध किस खेल से है? तो डाइविंग से हो जाएगा। डाइविंग है स्पोर्ट जिसमें जंपिंग है और falling into water from a platform, एक प्लेटफॉर्म जो स्प्रिंग बोर्ड से है, जंप करना रहता है पानी के अंदर है, ये है आपके डाइविंग। अगला सवाल देखिए, 300 कैच लपकने वाले भारत के पहले विकेट कीपर कौन है? तो एम एस धोनी हो जाएगा। लेग बिफोर विकेट शब्द क्रिकेट का है यहाँ पर। अगला यहाँ पर निम्न में से कौन सी प्रतियोगिता भारतीय फुटबॉल से संबंधित नहीं है? कौन सी फुटबॉल की नहीं है? तो रणजी ट्रॉफी हो जाएगी जो कि क्रिकेट की है। फेडरेशन कप है, डुरंड कप है, संतोष ट्रॉफी ये बहुत बार पूछा हुआ है, तो ये आपको याद में रखना है। फुटबॉल के हैं फेडरेशन कप, डुरंड कप और संतोष ट्रॉफी। अगला सवाल देखिए यहाँ पर सुदीरमन कप का संबंध किस स्पोर्ट से है? तो सुदीरमन कप है ये बैडमिंटन का है। सुदीरमन कप बैडमिंटन का है, तो सुदीरमन कप बैडमिंटन आप जरूर याद रखिए, इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पर। क्रिकेट का वैश्विक शासी निकाय कौन सा है? तो क्रिकेट का अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी इंटरनेशनल जो क्रिकेट काउंसिल है आईसीसी हो जाएगा इसका, जिसका हेडक्वार्टर है दुबई, यूनाइटेड अरब अमीरात में है। स्थापना 1909 को हुई थी, 15 जून 1909 को। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 128, बिशन सिंह बेदी किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो ये क्रिकेट के खिलाड़ी ऊपर आ भी चुका है। निम्नलिखित में से कौन सा खेल रैकेट के उपयोग के द्वारा खेला जाता है? तो रैकेट है ये बैडमिंटन में इसका उपयोग किया जाता है। अगला सवाल यहाँ पर ओलंपियाड शब्द है ये कितने वर्ष की समयावधि को व्यक्त करता है? तो ओलंपियाड टर्म है ये चार वर्ष की समयावधि को व्यक्त करता है। जो ओलंपियाड जो शब्द है इसका मतलब है चार वर्ष की समयावधि है।
ओलंपियाड एक चार वर्ष की अवधि है जो शास्त्रीय ग्रीस के ओलंपिक खेलों के साथ संबंधित है। वर्तमान समय में एक ओलंपियाड उस वर्ष जिसमें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल आयोजित होने हैं, उसकी एक जनवरी से शुरू होकर चार वर्ष तक चलता है ओलंपियाड, जो कि चार वर्ष की अवधि रहती है। पहला आधुनिक ओलंपियाड अट्ठारह सौ छियानवे में ये शुरू हुआ था। नेक्स्ट यहाँ पे साइना नेहवाल निम्न में से किस स्पोर्ट से जुड़ी हुई है? तो बैडमिंटन से हो जाएगा। क्रिकेट के मैदान के केंद्र में क्या होता है? तो पिच होता है मैदान के केंद्र में। निम्नलिखित में से किस स्पोर्ट में गोलकीपर को हेलमेट पहनना जरूरी है? तो हॉकी में गोलकीपर को हेलमेट पहनना जरूरी है। इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग हॉकी करेक्ट है। इसमें गोल करने की क्रिया का संबंध किस खेल से है? तो वाटर पोलो में गोल करने की क्रिया का संबंध हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे निम्नलिखित में से किस स्पोर्ट्स में खेलने के लिए गेंद की आवश्यकता होती है? तो वॉलीबॉल में खेलने के लिए गेंद आपको चाहिए। क्रिकेट में एलबीडब्ल्यू का पूरा अर्थ क्या होता है? तो लेग बिफोर विकेट हो जाएगा। रियो ओलंपिक 2016 में पुरुष वॉलीबॉल में निम्नलिखित में से कौन सा विजेता देश रह चुका है? तो रियो ओलंपिक जो 2016 में हुआ था ब्राजील में, तो इसमें वॉलीबॉल में कौन सा विजेता रहा है? तो ब्राजील रहा है वॉलीबॉल में। नेक्स्ट यहाँ पे जो 2020 में टोक्यो ओलंपिक होना था, जो कि ओरिजिनली शेड्यूल था 24 जुलाई से 9 अगस्त 2020 तक, और अब ये रीशेड्यूल करके 23 जुलाई से 8 अगस्त 2021 कर दिया गया है due to corona virus pandemic. अगला सवाल देखिए, क्रिकेट का खेल मूलतः किस देश से है? तो इंग्लैंड से है क्रिकेट का। खिलाड़ी हेनरी कॉपर और माइक टाइसन किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो माइक टाइसन और हेनरी कॉपर है ये मुक्केबाजी से जुड़े हुए हैं। बास्केटबॉल कोर्ट का आकार होता है आयताकार है। निम्न में से कौन सा खेल विंटर ओलंपिक खेल का भाग है? तो क्रॉस कंट्री स्कीइंग है विंटर ओलंपिक का भाग। अगला और जो आपका लास्ट सवाल है, निम्न में से किस स्पोर्ट में खेलते समय एकजुटता होती है? तो बास्केटबॉल में खेलते समय एकजुटता होती है और दो टीम है बास्केटबॉल में, प्रत्येक टीम में पाँच खिलाड़ी रहते हैं। तो इस वीडियो में टोटल अपन ने 142 सवाल कवर की है। मैंने बताया टोटल 400 सवाल कवर होने वाले हैं, जो कि अगले पार्ट में मैं कवर करूंगा। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। और जो इम्पोर्टेंट वीडियो है इस टाइप से जो अभी सवाल पूछे जा रहे हैं वर्तमान ट्रेंड को ध्यान में रखते हुए, जो जीके की जो मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है वो भी आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। बाकी एसएससी और रेलवे की प्रीवियस ईयर की pdf यदि आप डाउनलोड करना चाहते हो डिस्काउंट डील के तहत, तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में पेमेंट के बाद व्हाट्सएप कीजिए। व्हाट्सएप नंबर है तिरासी जीरो उनहत्तर बत्तीस चार सौ सोलह। अभी आप कर सकते हो किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए तिरासी जीरो उनहत्तर बत्तीस चार सौ सोलह, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।